नमस्कार जेहन दोस्तो आज आप लोगों को ये बताऊंगा कि 12th class board exam के लिए important topics ये question आपको 5 number के लिए मिलेंगे दोस्तो थोड़ा सा सलेबस की बात करूँगा कि आपके question paper पर 5 अंग के लिए 3 question आते हैं यानि 15 number के question मिलेंगे उनको मैं यहाँ पे बता रहूँ चलिए देख क्या है इनके परिभासा को लिखना है सतूत्र और इकाई भी यार करनी है आपको वहीं 3 question में विद्धुद्रसानिक सेल और विद्धुद्रसानिक सेल के उधानार समझाना है उधानार में आप गल्वनिक सेल की क्रियवीधी को सचीत्र समझा सकते हैं वहीं 4 question है माना, Khidrogen, इलक्टोट क्या है सचीत्र वर्डन करना है रह नेेर्सनकूचन के कारार एवं प्रेडाम को समझाना है आपको, वहीं 7th question में आपको समझाईई, यूर्भ निमनबिंदू और समझाएए थो 7th question में आपको क्या-कया देखना है है संक्रमर तत्व किसे करते हैं इनके समान ये electronic विन्यास लिखिए वहीं next question copper plus और copper 2 plus का electronic विन्यास करना है और आपको ये बताना है कि सबसे अधिक अनुचुम्बकी कौन है इसमें आपको पुछा जाता है कि colorful और colorless भी पुछा जाता है वहीं next question iron plus और iron 2 plus इनमें भी आपको electronic विन्यास करना है और ये बताना है कि सबसे अधिक अनुचुम्बकी कौन है next question ये है संक्रमर धातुय समान ये तह colorful होते हैं क्यों तो इसके काराड को बताना है भई आपको वहीं lengthenates क्या है इनको प्रिथा करना कठिन क्यों होता है इनको समझाना है आपको वहीं next question जो है आपके organic chemistry से लिया गया है जहां से 5 number का question आता है और 5 number का ये जो question है पुरा reaction को भर के दिया जाता है है ना तो फर्स्ट reaction है Kenny Jaro अभिक्रिया सेकेंड डियाक्षन to मैं next video 4 number और 3 number के लिए लेकर आऊंगा यदि आपको और भी subject के ऐसे important topics चाहिए तो बिलकुर comment करके बताईएगा फिर भी लेंगे next video में नमस्कार जय हिन